Good morning, सुप्रभात। कैसे हैं आप सब लोग? My self doctor Bakul Dev और आप देख रहे हैं अपना favourite favourite let's crack NEET U G, your one stop solution for NEET. ये जो हमारा मॉर्निंग का सेशन है आठ बजे का, इसमें हम पूरा biology पढ़ने वाले हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था। और आप सभी लोग स्पेसिफिकली आठ बजे मॉर्निंग एट ओ क्लॉक इस क्लास में प्रेजेंट रहा करें, जिससे कि आपका पूरा सिलेबस सीक्वेंशियली कंप्लीट हो जाए। <clears throat> पिछली क्लास में भी मैंने आप लोगों से अनाउंस किया था, आज फिर से आपको बता रहा हूं कि मंडे से हम एक एक्सटेंसिव हंड्रेड डेज का प्लान स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें कि आपका पूरा का पूरा सिलेबस मैं यहाँ इस मॉर्निंग एट ओ क्लॉक के सेशन में कवर करूँगा। तो आप सब लोग जल्दी जल्दी जुड़िए, उसके बाद हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो बाकी सब लोग जुड़ें तब तक। सबसे पहले जो काम आपको करना है वो ये कि let's crack NEET U G के यूट्यूब को तो सब्सक्राइब करना ही है, बेल आइकन को प्रेस करना ही है, साथ ही साथ आपको ये टेलीग्राम चैनल्स भी ज्वाइन कर लेने हैं। इस वजह से क्योंकि जितने भी रेलेवेंट सेशंस होंगे उन सब के लिंक्स मैं यहीं पर आप लोगों से शेयर करूंगा। नोट्स, हैंड रिटन नोट्स आपको यहीं पर मैं भेजूंगा। स्पेशल क्लासेस और प्लस के लिंक्स भी आपको इसी चैनल पर अवेलेबल करवाए जाएंगे। दूसरा, अनअकैडमी प्लस की तरफ अगर आप आते हैं तो प्लस एक बहुत ही अच्छी तरह से क्राफ्ट किया गया, डेवलप किया गया प्लेटफॉर्म है, जहां आपको बेनिफिट ये मिलता है कि एक बार जैसे ही आप प्लस को सब्सक्राइब कर लेते हैं, आप तमाम जितने भी तरह के कोर्सेज अनअकैडमी प्लस पर neet के चल रहे हैं उन सब के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। हंड्रेड्स ऑफ एजुकेटर्स जो इस वक्त अनअकैडमी प्लस पर neet की क्लासेस ले रहे हैं उन सब की क्लासेस के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। इंटरैक्टिव सेशंस में आप एंटर करते हैं, आप अपने टीचर से इंटरेक्ट कर सकते हैं, आप उनसे डाउट पूछ सकते हैं, आप क्लास के दौरान जो पोल कंडक्ट होते हैं उस पोलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो ये सारे के सारे एडवांटेजेस, ये सारे के सारे बेनिफिट आपको प्लस पर मिलते हैं। प्लस पर अगर आप जाते हैं तो एक साल का सब्सक्रिप्शन अगर आप लेते हैं तो उसका फ़ी है three thousand two hundred and eight rupees per month. इसमें अगर आप इस कोड का इस्तेमाल करेंगे that is B देव, तो आपको टेन परसेंट स्कॉलरशिप तो मिलेगा ही, साथ ही साथ आप मेरे पर्सनल मेंटोरशिप ग्रुप में भी ऐड हो जाएंगे। अच्छा, प्लस के अलावा अगर आप आइकनिक की तरफ जाते हैं तो आइकनिक में प्लस वाली सारी फैसिलिटीज़ तो आपको मिलेंगी ही, लेकिन कुछ एडिशनल फैसिलिटीज़ भी मिलेंगी। जैसे सबसे पहला, आप खुद अपने लाइव डाउट सेशंस लॉन्च कर सकते हैं, अरेंज कर सकते हैं जब भी आपका आपको अपना फिजिबल टाइम लगे, और टीचर से वन टू वन इंटरेक्शन के साथ अपने सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं। दूसरा, स्टडी मटेरियल जो है, branded study material, printed study material आपके घर पे बाई पोस्ट भेजा जाएगा। तीसरा, आपको एक पूरा शेड्यूल दिया जाएगा पूरे साल का, और उसमें आपसे टाइम टू टाइम डिस्कशन किया जाएगा, जहां जहां जो जो लेक्यूना होंगे उन लेक्यूना को कवर करने की कोशिश की जाएगी।
आइकनिक की तरफ अगर आप जाते हैं तो एक साल का जो सब्सक्रिप्शन है वो आपको मिलता है five thousand four hundred and seventeen rupees per month. इसमें भी आपको करना वही है, you have to apply this code B Dev. अच्छा, किसी तरह के फाइनेंशियल असिस्टेंस की अगर आपको ज़रूरत हो तो आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, that is eight one double zero eight double six triple six. Easier E M I options की तरफ जाना हो या और कोई आपको इसमें हेल्प चाहिए तो टीम अनअकैडमी आपसे कॉन्टेक्ट करेगी। अच्छा, कुछ कॉम्बो पैक भी अभी अनअकैडमी की तरफ से चल रहे हैं, जैसे neet ug और सी बी एस ई आप एक साथ अगर पैकेज लेते हैं नाइन्थ और टेंथ के स्टूडेंट, तो buy two year combo and get four years. ये बहुत बहुत अच्छा ऑफर अभी आप लोगों के लिए चल रहा है, जिसकी एक्चुअल प्राइस है एटी वन थाउजेंड और आपको मिल रहा है ये sixty four thousand four hundred and eighty three में। इसी तरीके से अगर आप neet ug और फाउंडेशन एक साथ करना चाह रहे हैं तो उसमें भी आपको नाइन्थ और टेंथ के स्टूडेंट के लिए जो एक्चुअल प्राइस है seventy five thousand five hundred, उसकी जगह पे करना पड़ रहा है fifty seven thousand five hundred and seventy six. तो ये भी बहुत अच्छी आपके लिए ऑफर्स अभी चल रही हैं, आपको इनको भी अवेल करना चाहिए। अच्छा, Unacademy Combat जो है ये संडे टू संडे हम ऑर्गेनाइज करते हैं, लार्जेस्ट बिगेस्ट स्कॉलरशिप एग्जाम है और अब ये वेब पर भी आपके लिए अवेलेबल है, तुरंत प्रभाव से आपको एनरोल कर लेना चाहिए। हर रविवार को ये एग्जाम होता है जिसमें दस करोड़ रुपए का प्राइज पूल है और इसमें अगर आप अच्छी रैंक लेकर के आते हैं, अच्छे मार्क्स लेकर के आते हैं तो आपको अपना प्लस का सब्सक्रिप्शन फ्री भी मिल सकता है या उस पर seventy five, fifty, twenty five या फिफ्टीन परसेंट स्कॉलरशिप भी मिल सकती है। इसमें भी आपको करना यही है, इनवाइट कोड वही इस्तेमाल करना है, that is B देव। तो ये इसमें भी आप अपीयर होइए। कल संडे को जो एग्जाम होने वाला है उसमें ये आपका सिलेबस है जो कि आपको दिखाई दे रहा है। आप देखिए biology में क्लास इलेवन के लिए जो कॉम्बैट होने वाला है उसमें लिविंग वर्ल्ड और बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का पेपर आएगा। क्लास ट्वेल्थ के लिए रिप्रोडक्शन और जो रिपीटर्स हैं उनके लिए रिप्रोडक्शन, लिविंग वर्ल्ड और बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, ये तीनों सब्जेक्ट है। biology का मैंने आपको बता दिया है, फिजिक्स और केमिस्ट्री के भी आपको यहाँ पर ये दिखाई दे ही रहे हैं जहां तक मैं देख पा रहा हूँ। अच्छा, ये जो मेगा कॉम्बैट है इसमें आप फ्री सबके लिए एनरोलमेंट है, सारे बच्चों को इसको एनरोल करना ही चाहिए। इसके अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है कि अपनी neet ug की प्रिपरेशन को स्टार्ट करने के लिए जो टॉपर्स रहे हैं और जो टॉप एजुकेटर्स रहे हैं उनके कुछ सेशंस आप लोगों के लिए अरेंज हो रहे हैं, इनको भी आप अटेंड कर सकते हैं। अक्टूबर तेईस को दस बजे से लेकर के बारह बजे तक, जिसमें आपका preparation strategy, counselling, academic planning और बाकी सब चीज़ों के ऊपर डिस्कशन किया जाएगा। तो इसमें आपको टॉप एजुकेटर्स जो let's crack NEET U G पर पढ़ा रहे हैं उनसे इंटरेक्ट करने का अवसर मिलेगा। जो टॉपर्स रहे हैं आपके neet के प्रीवियस ईयर्स में उनसे आपको टिप्स मिलेंगे कि किस तरीके से हमें प्रिपरेशन करनी चाहिए और एक काउंसलिंग सेशन आपको यहाँ पर फ्री मिलेगा। तो ये भी आप लोगों को, सभी बच्चों को मेरे ख्याल से इस पर्टिकुलर सेशन के लिए भी अपने आप को एनरोल करना चाहिए। ठीक है, चलिए तो अब हम आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। और जो बच्चे नए हैं उन सब बच्चों के लिए मैं बता दूं कि my self doctor Bakul Dev, मैं जयपुर से हूं और मैं पिछले सोलह सालों से मेडिकल एस्पिरेंट्स को पढ़ा रहा हूं।
Thousands of my students got selected in various reputed medical colleges all over the India. छः बार ऐसा भी हुआ है जब मेरे स्टूडेंट्स ए I R first लेकर के आए। और अब मैं अपना पूरा एक्सपीरियंस आप सब लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। uh, मैं चाहता हूँ आप भी बहुत अच्छी रैंक के साथ में neet में सेलेक्ट हो। चलिए, आज का टॉपिक बड़ा हमारा इंपॉर्टेंट है, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। इसमें से भी अक्सर एक दो सवाल पूछ ही लिए जाते हैं, तो आज हम इस टॉपिक को स्टार्ट करने वाले हैं। और आज का टॉपिक है हमारा human evolution. तो जल्दी जल्दी सारे के सारे बच्चे जुड़ जाइए, सारे के सारे बच्चे आ जाइए यहाँ पर, जिससे कि हम human evolution का हमारा जो टॉपिक है वो स्टार्ट कर सकें। जल्दी से सब बच्चे जुड़ जाइए, उसके बाद हम इसको स्टार्ट करते हैं। सब बच्चे आ गए हैं। अब now give me a thumbs up and just write it down, yes sir we are ready, so we can start this session. हम इस सेशन को स्टार्ट कर सकते हैं। आ जाइए आ जाइए, जल्दी से सब बच्चे आ जाइए। देखिए, evolution के एविडेंसेस हम पढ़ चुके हैं, evolution की थ्योरीज हम पढ़ चुके हैं। कल हमने हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम और उससे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल्स भी <clears throat> discuss किए, स्टडी किए। आज हम ह्यूमन आज हम human evolution वाले सेगमेंट पर चलते हैं। तो human evolution वाले सेगमेंट में सबसे पहली चीज जो आप सब लोगों को जाननी है वो क्या है, ध्यान से देखिए। Human evolution में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको जाननी है वो ये कि सबसे पहले हम ये पता करें कि ह्यूमन जो है टेक्सोनॉमिक हायरार्की में कहाँ पर आते हैं। तो आप में से ज्यादातर बच्चों ने टेक्सोनॉमी का सेगमेंट पढ़ रखा है, जिसमें हमने क्लास मैमेलिया, फिर क्लास मैमेलिया में भी यूथीरिया, जिसको आप इंफ्रा क्लास कह सकते हैं, फिर इसमें भी ऑर्डर आता है प्राइमेटा, ये ऑर्डर है ऑर्डर प्राइमेटा। तो ये जो ऑर्डर प्राइमेटा है, इस ऑर्डर प्राइमेटा में ह्यूमन को इंक्लूड किया जाता है। सबसे पहली बात तो ये आप लोगों को समझ में आनी चाहिए। दूसरा दूसरा ये जो प्राइमेटा है इसमें कौन कौन इंक्लूड किए जाते हैं, जरा ध्यान से देखिए। लीमर, लॉरिस, टार्जियर, monkey, ape and finally human. ये छह मेजर ग्रुप हैं जो आपके प्राइमेटा में इंक्लूड किए जाते हैं। और जब हम human evolution के बारे में पढ़ना शुरू करते हैं तो कम से कम इन तीन ग्रुप्स के बारे में हमें कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, जिसमें हम मंकी, एप और ह्यूमन के बारे में कुछ जान पाए। आ रही है बात समझ में? तो human evolution जब हम पढ़ेंगे तो थोड़ा सा इंफॉर्मेशन हमें मंकीज के बारे में होनी चाहिए, थोड़ा सा इंफॉर्मेशन एप के बारे में, और फिर ह्यूमन के बारे में कि एग्जैक्टली ह्यूमन का सीक्वेंशियल evolution किस तरीके से स्टार्ट हुआ है। तो हम जरा इन तीन चीजों के बारे में थोड़ा थोड़ा करके डिस्कस करते हैं। That is monkey, ape and human, correct? तो सबसे पहले चलते हैं मंकी पर। देखिए मंकी जो है उसमें दो मेजर ग्रुप्स हमें नजर आते हैं। आप जरा ध्यान से देखिए, यहां आपको दो इमेजेस दिखाई दे रही होंगी मंकीज की। इस तरफ जो मंकी आपको दिखाई दे रहे हैं इनको हम कहते हैं ओल्ड वर्ल्ड मंकी, और इस तरफ जो आपको दिखाई दे रहा है यह है न्यू वर्ल्ड मंकी। ठीक है, ओल्ड वर्ल्ड मंकी का अगर मुझे एग्जांपल कोट करना हो, ये जो इस तरफ आपको मंकी दिखाई दे रहा है सारे के सारे बच्चों को, ये मंकी कौन सा है कोई बता सकता है मुझे? Anyone, can anyone respond? ये जो मंकी है ये है आपका रीसस मंकी, और रीसस मंकी वही है जहां से आपके R H blood groups derive होते हैं। याद कीजिए आर एच ब्लड ग्रुप का जो आर एच टर्म है वो यहीं से आता है। इस तरफ जो आपको दिखाई दे रहा है यह है स्पाइडर मंकी। अब सबसे पहली चीज आपको क्या जाननी है, न्यू वर्ल्ड और ओल्ड वर्ल्ड मंकीज में जो एक मेजर जो डिफरेंस समझ में आता है, पहले तो इनकी लोकेशन पर हम बात कर लें। ओल्ड वर्ल्ड मंकी का मतलब ये बिलोंग करते हैं एशिया से, और न्यू वर्ल्ड मंकी जो है ये बिलोंग करते हैं आपके अमेरिका से। ठीक है, अमेरिकन सब कंटिनेंट से ये बिलोंग करते हैं, एक चीज। दूसरा, ये जो आपके ओल्ड वर्ल्ड मंकीज हैं इनमें सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, इनके फीमेल जो है वो मेंस्ट्रुअल साइकिल एग्जिबिट करते हैं, जो पीरियोडिक साइकिल ह्यूमन में भी चलता है। जबकि न्यू वर्ल्ड मंकीज जो है उनमें ईस्ट्रस साइकिल नहीं रहता। वहां कौन सा साइकिल एग्जिबिट करते हैं बेटा, ये मेंस्ट्रुअल साइकिल इनमें नहीं होता, ये ईस्ट्रस साइकिल एग्जिबिट करते हैं। So in this particular case female exhibit menstrual cycle, और न्यू वर्ल्ड मंकीज में फीमेल एग्जिबिट ईस्ट्रस साइकिल। ठीक है, एक में मेंस्ट्रुअल साइकिल, एक में ईस्ट्रस साइकिल। और एक इंपॉर्टेंट डिफरेंस यहां पर देख लीजिए, dentition is more similar to human, जबकि यहां dentition is less similar to human. और एक कैरेक्टरिस्टिक डिफरेंस इन दोनों में अगर आप देखेंगे तो आपको क्या दिख रहा है, जरा ध्यान से इन दोनों डायग्राम्स को देखो। इसका टेल देखो जरा, बिल्कुल पतला सा है, इसका टेल देखो जरा मोटा कॉन्स्पिक्यूअस टेल है। तो एक और जो इंपॉर्टेंट डिफरेंस है वो मैं मेंशन किए देता हूं यहां पर, वो ये कि इस पर्टिकुलर केस में जो टेल आपको दिखाई दे रहा है ये नॉन प्रेहेंसाइल टेल है, और इस तरफ जो टेल दिखाई दे रहा है वो प्रेहेंसाइल टेल दिखाई दे रहा है। प्रेहेंसाइल का मतलब स्टाउट, मोटा है ना, कॉन्स्पिक्यूअस। अब जरा मुझे जल्दी से बताइए, कौन बताएगा कि इन कैरेक्टर्स को स्टडी करने के बाद आप किस कंक्लूजन पर पहुंचते हैं, कौन सा ग्रुप जो है वो ह्यूमन से ज्यादा सिमिलैरिटी एग्जिबिट करता है? जल्दी से बताइए। एक तो आपके पास में ओल्ड वर्ल्ड मंकी का ग्रुप है और एक आपके पास में न्यू वर्ल्ड मंकी का ग्रुप है। अगर आपसे पूछा जाए अगर आपसे पूछा जाए कि which of the following exhibit more similarity with human, तो आप क्या आंसर देंगे? जल्दी से रिस्पॉन्ड कीजिए जरा। ह्यूमन से ज्यादा सिमिलैरिटी कौन एग्जिबिट करता है? हाँ जी अंजलि, वेरी गुड बेटा। तो ये सवाल पूछा जाता है, आप सारे बच्चों को पता होना चाहिए, आप सारे बच्चों को पता होना चाहिए that that is very important point. Old world monkey exhibit more similarity with human, यानी कि एवोल्यूशनरी सीक्वेंस में जब हम देखेंगे तो इस एवोल्यूशनरी सीक्वेंस में ओल्ड वर्ल्ड मंकीज जो हैं वो ह्यूमन के ज्यादा नजदीक रहेंगे और न्यू वर्ल्ड मंकीज जो हैं वो ह्यूमन से डिस्टेंट रिलेशन पर रहेंगे। ये बात समझ में आ गई सारे बच्चों को? चलिए, तो ये आपका मंकी स्टॉक जिस पर हमें शुरू में बात करनी थी ये कंप्लीट हुआ। अब आते हैं दूसरे पर, that is ape. Ape समझते हैं आप, केवल चार लिविंग ग्रुप्स हैं इस वक्त एप के, बाकी सारे एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। वो चार ग्रुप कौन से हैं जल्दी से देख लीजिए। यहां देखिए, ये इमेजेस दिखाई दे रहे हैं आपको, मैं इनके सबके नाम लिखता हूं। सबसे पहले have a look, ये गिबन है, ये ओरेंगुटैन है, ये गोरिल्ला है और ये चिंपैंजी है। ठीक, gibbon, orangutan, gorilla and chimpanzee. अब यहां आपको एक और बहुत इंटरेस्टिंग चीज दिखाई देगी। वो इंटरेस्टिंग चीज क्या है? ये जो सीक्वेंस दिख रहा है ना आपको, गिबन, ओरेंगुटैन, गोरिल्ला, चिंपैंजी, ये रैंडम सीक्वेंस नहीं है। This is the degree of closeness of apes with human in ascending order. यानी कि चिंपैंजी जो है वो मैक्सिमम सिमिलैरिटी एग्जिबिट करता है ह्यूमन से, और गिबन जो है वो सबसे कम। तो गिबन को हम क्या कहते हैं? गिबन का एक और नाम क्या है? Gibbon is also known as smallest ape. Orangutan क्या कहलाता है आपका? Man of forest. Gorilla क्या कहलाता है? Largest ape. और चिंपैंजी क्या कहलाता है? Most intelligent ape. यानी कि ह्यूमन से सबसे ज्यादा सिमिलैरिटी किसकी है? आपके चिंपैंजी की। अब कई बार कुछ क्वेश्चंस हमसे पूछ लिए जाते हैं, एप और जो ह्यूमन है इनमें जो डिफरेंसेस हैं इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हमसे पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए बताइए जरा जल्दी से, एप और ह्यूमन में डिफरेंसेस कौन कौन बता सकता है आप में से? How many of you can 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 tell me the differences between ape and human? जल्दी से रिस्पॉन्ड कीजिए, मैं तब तक आप लोगों के लिए एक टेबल यहां पर बनाए देता हूं जिसमें हम कुछ डिफरेंसेस के बारे में डिस्कशन करेंगे। Let me draw a table here. ये लीजिए, और यहां हम एप और ह्यूमन में जो कुछ इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस हैं, कुछ सिग्निफिकेंट डिफरेंसेस हैं, उन पर बात करेंगे। हाँ, डिफरेंस बताओ बेटा, एप और ह्यूमन में डिफरेंस क्या होते हैं? What are the differences between ape and human? Anyone? मैं इस तरफ लिखता हूं एप, यहां लिखता हूं ह्यूमन। एक बार इन इमेजेस को ध्यान से देखिए। एप और ह्यूमन में जो पहला इंपॉर्टेंट डिफरेंस है वो क्या है? फर्स्ट, एप क्या होते हैं आपके? What are apes?
Arboreal, और ह्यूमन किस कैटेगरी में आता है? टेरेस्ट्रियल। पहला डिफरेंस तो यही हो गया, ये तो पेड़ों पर रहते हैं, आर्बोरियल हो गया, ह्यूमन कैसा है? टेरेस्ट्रियल। दूसरा दूसरा इसके बाद इन डायग्राम्स को ध्यान से देखिए। हमारी बॉडी में ह्यूमन में क्या होता है, हाथ तो होते हैं छोटे, है ना, fore limbs are small, hind limbs are long, यानी हाथ छोटे हैं पैर बड़े हैं। इनको जरा अगर ध्यान से देखेंगे तो इनमें उल्टा है, इनके फोर लिम्ब बड़े होते हैं, हाइंड लिम्ब छोटे। So second difference, fore limbs longer, hind limbs shorter, और यहां fore limbs shorter, hind limbs longer. ठीक है, यह डिफरेंस भी आप लोगों को समझ में आ गया। अब अगला एक और इंपॉर्टेंट डिफरेंस देखिए, एप में क्रेनियल कैपेसिटी जो है that is less than five hundred cubic centimetre, जबकि हमारी क्रेनियल कैपेसिटी कितनी होती है आप जानते हैं सारे के सारे बच्चे। Cranial capacity is approximately fourteen hundred fifty cubic centimetre. ये डिफरेंस आ गया, एक और इंपॉर्टेंट डिफरेंस आ गया। और अब इन इमेजेस को जरा ध्यान से देखिए। आपको पता है हमारे जो फोर लिम्ब यानी हाथ में अंगूठा और उंगलियां, ये अपोजिट काम करते हैं। जैसे मान लीजिए मुझे इस पेन को पकड़ना है, तो मैं पेन को पकड़ूंगा तो इधर से उंगलियां आएंगी, इधर से अंगूठा आएगा, है ना। ऐसे करके हम इस चीज को, किसी भी ऑब्जेक्ट को पकड़ पाएंगे। ऐसा अंगूठा कहलाता है अपोजेबल थंब, है ना, क्योंकि ये अंगूठों से अपोजिट काम कर रहा है, so that is opposable thumb. और हमारे हाथ का अंगूठा तो अपोजेबल है, लेकिन अगर आप हमारे पैर के अंगूठे की तरफ देखेंगे तो वो अपोजेबल नहीं है। पैर में अंगूठे और उंगलियां सारे के सारे एक ही डायरेक्शन में चलेंगे, वो अपोजिट नहीं चलेंगे। लेकिन अगर आप एप को देखेंगे, जैसे आप चिंपैंजी को देखेंगे या किसी भी और इनमें से ऑर्गेनिज्म को देखेंगे, इसको आप ध्यान से देखिए तो इनके पैर का अंगूठा जो है आपको वो भी अपोजेबल ही दिखाई देगा। हाथ का भी अपोजेबल है और पैर का अंगूठा भी अपोजेबल है। So that is very very important difference जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। तो मैं एक डिफरेंस और मेंशन किए देता हूं यहां पर जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। In case of ape, thumb of fore limb and hind limb opposable, और यहां thumb of fore limb opposable, whereas thumb of, जिसको टो कहते हैं हम, हाइंड लिम्ब नॉन अपोजेबल। ये बात समझ में आ गई कि नहीं? सारे बच्चे एक बार जल्दी से बताओ, ये जो पॉइंट मैंने यहां मेंशन किया है ये आप लोगों को क्लियर हुआ कि नहीं, अपोजेबल और नॉन अपोजेबल थंब का कंसेप्ट। इसके बाद एक और डिफरेंस देखिए, एप जो है इनका पोस्चर पूरा इरेक्ट नहीं होता है, they can not stand in an erect posture, hundred percent erect posture. Human का पोस्चर कंप्लीटली इरेक्ट होता है। तो एप के केस में पोस्चर is semi erect और यहां कंप्लीटली इरेक्ट पोस्चर। और अगर आप बच्चों में से जिसने भी लोकोमोशन एंड मूवमेंट का चैप्टर पढ़ रखा है, उसमें वर्टिब्रल कॉलम में हम एक कर्वेचर पढ़ते हैं, आप में से कुछ बच्चों को याद होगा, जिसे हम कहते हैं लंबार कर्वेचर। और लंबार कर्वेचर हमारी बॉडी में बनता ही इसीलिए है क्योंकि हम सीधे खड़े हो सकते हैं, अदरवाइज लंबार कर्वेचर होगा ही नहीं। तो एप के वर्टिब्रल कॉलम में लंबार कर्वेचर नहीं मिलेगा, हमारे वर्टिब्रल कॉलम में लंबार कर्वेचर प्रेजेंट होगा। So in this case lumbar curvature is absent और यहां lumbar curvature is present. So there are certain differences in ape and human. और भी बहुत सारे डिफरेंसेस हैं, जैसे हमारे सेगमेंटल मसल्स ऑफ एब्डोमेन बहुत ज्यादा डेवलप्ड नहीं है, एप के अंदर डेवलप्ड होते हैं, ठीक है। डेंसिटी ऑफ हेयर जो है वो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हमारा जबड़ा जो है वो ऑर्थोग्नेथस है नीचे की तरफ, जो आपके चिंपैंजी, ओरंगुटेन, बबून वगैरह इन सब में जबड़ा बाहर की तरफ निकला होता है, जिसे हम कहते हैं prognathous. So there are dentition की बात करें, हमारा जो जॉ है वो सेमी सर्कुलर होता है, एप जो है उनका यू शेप्ड होता है क्योंकि बाहर की तरफ निकला होता है तो थोड़ा सा उसकी लेंथ बढ़ जाती है। So there are plenty of other differences, but there are certain important differences जिनको हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। एक बार सारे के सारे बच्चे, एक बार सारे के सारे बच्चे रिस्पॉन्ड करेंगे, यहां तक की बातें समझ में आ गई, एंड रिस्पॉन्ड फास्ट। और यहां मैं आपको यह भी बताता चलूं कि this is the degree of closeness with human, तो ये मैं मेंशन किए देता हूं यहां पर, जो कि आप सारे के सारे बच्चों को याद भी रहे simultaneously. This is the degree of closeness with human, ये मैं लिखे देता हूं यहां पर।
यानी चिंपैंजी सबसे ज्यादा नजदीक है और सबसे डिस्टेंट रिलेटेड कौन है हमारा? गिबन। तो भाई क्लैरिटी है यहां तक। अभी हम human evolution की तरफ चल सकते हैं क्योंकि हमने दो मेजर चीजें डिस्कस कर ली हैं, monkey as well as ape. अब जरा human evolution की तरफ हम आ जाएं कि ह्यूमन कैसे इवॉल्व हुआ, क्या सीक्वेंशियल स्टेजेस थे। क्लियर? चलिए human evolution की तरफ चलते हैं। Let us proceed to human evolution. अभी देखिए human evolution में आपको तीन चीजें याद रखनी है। वो तीन चीजें क्या है? Human evolution को हम तीन स्टेजेस में पढ़ते हैं। सबसे पहला स्टेज आता है हमारा prior to ape man. Ape man Australopithecus को कहते हैं, तो ऑस्ट्रेलोपिथेकस से पहले के हमारे जितने भी एंसेस्टर्स हैं वो इस कैटेगरी में आ जाएंगे, प्रायर टू एप मैन। फिर दूसरे नंबर पर आते हैं ape man to prehistoric man. इसमें आपका ऑस्ट्रेलोपिथेकस भी आ जाएगा, इसमें होमो हैबिलिस भी आ जाएगा, इसमें होमो इरेक्टस भी आ जाएगा। और लास्ट जो सेगमेंट है उसमें आता है आपका मैन एंड मॉडर्न मैन। ये तीन स्टेजेस हैं, ये तीन सीक्वेंसेस हैं जिनमें कि हमें human evolution को डिस्कस करना है। तो एक एक करके इन सब के बारे में जानेंगे, लेकिन इससे पहले इससे पहले कि हम इस सीक्वेंस में आए, इन तीन स्टेजेस की तरफ मूव करें, सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि ह्यूमन एवोल्यूशनरी लीनिएज क्या है। लीनिएज का मतलब है सबसे पहले कौन डेवलप हुआ, फिर उससे कौन डेवलप हुआ, फिर उससे कौन डेवलप हुआ, फिर उससे कौन डेवलप हुआ। There is a specific and definitive sequence. उस सीक्वेंस को जानना और उस सीक्वेंस को समझना हमारे लिए बेहद जरूरी है। तो सबसे पहले हम जरा ह्यूमन एवोल्यूशनरी लीनिएज की तरफ ध्यान देते हैं। Have a look. देखिए जरा, इसमें हम यहां से स्टार्ट करेंगे नीचे से। हमारा जो सबसे पुराना एंसेस्टर है, known ancestor, that is Dryopithecus. ये जो यहां पर लिखा हुआ है ड्रायोपिथेकस, ध्यान से देखिए, मैं इसमें जरा एक बार सीक्वेंस ड्रॉ कर दूं आप लोगों के लिए। ड्रायोपिथेकस से डेवलप होते हैं Ramapithecus, Ramapithecus gave rise to Australopithecus, Australopithecus gave rise to Homo habilis, Homo habilis gave rise to Homo erectus, then Homo erectus gave rise to, now this is very interesting, Homo sapien fossilis. Homo sapien fossilis gave rise to Homo sapien sapien, जो कि आपके मॉडर्न मैन में इंक्लूड किया जाता है। और इस सीक्वेंस में इस सीक्वेंस में एक पैरेलल लाइन और डेवलप होता है, ये वाला, That is Homo sapien neanderthalensis, correct, जिसको हम डायरेक्ट लीनिएज में तो कंसीडर नहीं करते, लेकिन हमारे एंसेस्टर जरूर हैं वो, ठीक है। ये हमारे एंसेस्टर्स में इंक्लूड किए जाते हैं, not included in the direct line of human evolution, correct. तो अब सबसे पहले यहां से कुछ इंपॉर्टेंट बातें समझिए। ये हमारा ह्यूमन एवोल्यूशनरी लीनिएज है। अब मैं एक बार पीछे वाले पेज पर चलूंगा। इसमें आपको ये जो दो दिख रहे हैं, ड्रायोपिथेकस एंड राम, देखो ऑस्ट्रेलोपिथेकस कौन है, who is Australopithecus? Australopithecus आपका एप मैन है। Just a minute, who is ape man? Ape man is Australopithecus. तो इसका मतलब ये जो आपको दो दिख रहे हैं, रामापिथेकस एंड ड्रायोपिथेकस, ये दोनों किस कैटेगरी में आ गए जो मैंने ऊपर लिखा है, that is prior to ape man. मैं यहां पर इनको मेंशन किए देता हूं। इसमें हमारे पास दो एंसेस्टर्स हैं, वन is Dryopithecus और दूसरा रामापिथेकस। उसके बाद आइए इस लीनिएज में एप मैन आ गए, और ये जो दो आपको दिख रहे हैं होमो हैबिलिस और होमो इरेक्टस, ये दोनों क्या हैं आपके प्रीहिस्टोरिक मैन हैं। इनको प्रीहिस्टोरिक मैन कहते हैं। तो जब मैं एप मैन और प्रीहिस्टोरिक मैन लिखूंगा तो हमारे पास में तीन एंसेस्टर्स आ जाएंगे। कौन कौन से? ऑस्ट्रेलोपिथेकस, फिर उसके बाद में होमो हैबिलिस, और फिर उसके बाद में होमो इरेक्टस। ये लीजिए तीन आ गए। और अब फाइनली आप यहां आइए, जहां से भी हमने होमो सैपियन, सैपियन स्पीसीज का टर्म हमने जहां से इस्तेमाल कर लिया है, इनको हम कहेंगे मैन। तो ये मैन भी है और ये मॉडर्न मैन भी है, और ये सारे के सारे किस कैटेगरी में आ गए आपके? Man and modern man. तो मैं ये भी यहाँ मेंशन किए देता हूँ, ये सब किस में आ गए आपके? मैन एंड मॉडर्न मैन, जिसमें तीन एंसेस्टर आ गए, that is Neanderthal, then आपका Homo sapien fossilis and then Homo sapien sapien. तो ये भी यहां मेंशन किए देते हैं। चलिए, Neanderthal man, Cro Magnon man and modern man, जिसको होमो सैपियन सैपियन कहते हैं। तो ये हमारा एक ओवरऑल human evolution का सीक्वेंस है। यहां इस एवोल्यूशनरी लीनिएज में एक बात मैं आपको और बता दूं कि ड्रायोपिथेकस जो है, it was common ancestor of human as well as ape, यानी ड्रायोपिथेकस से एक तो ह्यूमन का लीनिएज स्टार्ट हुआ है, साइमल्टेनियसली इससे और क्या स्टार्ट हुआ था? एप।
तो एप और ह्यूमन दोनों का कॉमन एंसेस्टर अगर कोई है तो वो कौन है आपका? Australo that is Dryopithecus, that is common ancestor. ये बात आपको समझ में आ रही है यहां तक? क्योंकि इसके आगे जो चीजें लिखी हुई हैं मैं उनको भी एक्सप्लेन करूंगा सबसे पहले, उसके बाद एक एक करके हम सारे एंसेस्टर्स की तरफ मूव करेंगे। देखो यहां जो आगे लिखा हुआ है twenty to twenty five M Y A, M Y A का मतलब है मिलियन ईयर्स एगो, यानी ये twenty to twenty five million years ago develop हुए, ये fifteen million years ago develop हुए, ये five million years ago, two million years, one point seven million years. Homo sapien neanderthalensis या निएंडरथल मैन जिनको कहते हैं, ये लगभग एक लाख साल पहले अपीयर हुए, बाद में डिसअपियर हो गए। लगभग चौंतीस हजार thirty four thousand years ago Homo sapien fossilis और लगभग पच्चीस हजार साल पहले जो मॉडर्न मैन है वो अपीयर हुआ। तो ये जो ब्रैकेट में जो चीजें यहाँ लिखी हुई हैं ये आपको समझ में आनी चाहिए कि क्या लिखा हुआ है, कौन कितने साल पहले इमर्ज हुआ, ओरिजिनेट हुआ। इसके बाद एक और चीज ऑस्ट्रेलोपिथेकस से हम लिखना स्टार्ट करते हैं। देखिए five hundred cubic centimetre, now this is the cranial capacity. तो आप देखिए जरा आ, आपके ऑस्ट्रेलोपिथेकस का cranial capacity five hundred cubic centimetre है। अब ब्रेन का साइज धीरे धीरे बढ़ता चला जा रहा है, पाँच सौ से सात सौ क्यूबिक सेंटीमीटर, फिर आठ सौ से तेरह सौ आया, फिर तेरह से सोलह सौ आया, फिर सोलह सौ पचास आया, फिर चौदह सौ पचास आया। So there is a sequential and progressive development in the size as well as functioning of brain as well. तो आप लोगों को अगर ये एवोल्यूशनरी लीनिएज अच्छे से पता है तो बेसिक क्वेश्चंस जितने भी हैं human evolution के वो तो आप इसी से सॉल्व कर देंगे। बोलिए, क्लियर हुआ यहां तक मामला या नहीं? Please respond fast, ये लीनिएज क्लियर हुआ कि नहीं? उसके बाद हम एक एक पर चलेंगे। Dryopithecus, Ramapithecus, Australopithecus, habilis, erectus, Neanderthal, fossilis and sapien. अच्छा, कुछ बच्चे हिंदी मीडियम की क्लासेस के बारे में पूछ रहे हैं तो मैं सारे बच्चों को बताता चलूं, हिंदी मीडियम की क्लासेस अब आपकी कल से संडे से स्टार्ट हो जाएंगी, इवनिंग सिक्स पी एम। जितने भी हिंदी मीडियम के बच्चे हैं, जो हमारा Unacademy NEET विजय चैनल है वो फंक्शनल स्टेट में आ गया है, उसमें कुछ जो टेक्निकल अपग्रेडेशंस हमें करने थे वो हम कर चुके हैं और कल से आपकी रूटीनली क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। आज रात को एक स्ट्रेटेजी सेशन भी उससे रिलेटेड मैं लूँगा। पहले मुझे ये बताइए कि ये बात क्लियर है या नहीं? क्लियर है सबको, सारे बच्चों को? जल्दी से बोलिए, सबको क्लियर है? चलिए अब एक एक करके इनको पढ़ना शुरू करते हैं। ड्रायोपिथेकस, सबसे पहले हम आते हैं प्रायर टू एपमैन। देखो इनको क्या लिख दें, ये एप मैन के पहले के हैं तो इनको prior to ape man. Aman बेटा क्या नहीं समझ में आया, क्या नहीं समझ में आया आपको बताइए, जल्दी से बताइए, कौन सी चीज क्लियर नहीं हुई आपको? कुछ भी जो क्लियर नहीं हुआ है तुरंत प्रभाव से आप मेरे से पूछ लीजिए, you can ask me immediately. आइए अब आते हैं सबसे पहले प्रायर टू एप मैन। तो प्रायर टू एप मैन में हमारे पास में कुल मिलाकर के दो चीजें हैं, आप इन दो को देख लें, ये काफी है। एक तो ड्रायोपिथेकस, तो ड्रायोपिथेकस के बारे में सबसे पहली चीज, they were their fossils were obtained from Miocene rocks of Africa and Europe. अब मियोसीन क्या है? जियोलॉजिकल टाइम स्केल जब हम पढ़ते हैं तो तीन चीजें आती हैं, एरा, पीरियड एंड एपक। तो एरा आपके जैसे एजोइक एरा है, आर्कियोजोइक एरा है, प्रोटीरोजोइक है, पैलियोजोइक है, मीजोजोइक है, सीनोजोइक है, ऐसे करके एरा है। फिर कुछ एरा को पीरियड्स में डिवाइड किया गया है, जैसे Triassic, Jurassic, Cretaceous, Tertiary and Quaternary, ये सब पीरियड्स हैं। और फिर पीरियड्स को एपक्स में डिवाइड किया गया है। तो ये मियोसीन एपक के जो रॉक्स हैं वहां से इनके फॉसिल्स हमें मिले। अच्छा कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अभी इसको चेंज कर देंगे, इस स्लाइड के बाद में चेंज हो जाएगा, चिंता मत करो। अब ये गलती से लिखा गया है, देख लो। ये ड्रायोपिथेकस है, मैं यहाँ पे लिखे देता हूँ, ये लो, ये रामापिथेकस है और ये सिवापिथेकस है। तो ये कॉमन एंसेस्टर थे एप और मैन के, आर्बोरियल थे और फर्जीवोर्स थे, यानी कि फ्रूट्स कंज्यूम करते थे। रामापिथेकस बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको एक इसके बारे में याद रखना है कि रामापिथेकस के फॉसिल्स हमें इंडियन सबकंटिनेंट में जो शिवालिक हिल्स हैं, शिवालिक पहाड़ियां जो है साउथ में, वहां से इनके फॉसिल्स हमने ऑब्टेन किए हैं, ठीक है, और इनको ह्यूमन की डायरेक्ट लाइन में इंक्लूड किया जाता है। शिवापिथेकस ये भी हमने शिवालिक हिल्स से ही ऑब्टेन किए हैं, but they are not considered in the direct line of human evolution. तो ये तो प्रायर टू एप मैन की कहानी। अब आ जाइए ape man and prehistoric man. Ape man and prehistoric man में जो सबसे पहला हमारे सामने आता है हमारा ancestor, that is Australopithecus. Now have a look, Australopithecus को हम और क्या कहते हैं, देखिए जरा नाम देखिए, also known as first ape man, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और रेमंड डार्ट करके एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये फॉसिल्स डिस्कवर किए। अफ्रीका में एक जगह है जिसका नाम है टुएंग, तो टुएंग करके जो जगह थी वहां से पहला फॉसिल ऑब्टेन किया गया। और ये जो पहला फॉसिल ऑब्टेन किया गया ये पांच छह साल के बच्चे का फॉसिल था, तो इसको नाम दिया गया टुएंग बेबी। इस पर भी सवाल पूछा गया है, that is important. Now Tuang baby is Australopithecus, first fossil of Australopithecus which was discovered from Africa, Tuang.
ये आपके ऑमनीवोरस थे और इनका क्रेनियल कैपेसिटी पाँच सौ क्यूबिक सेंटीमीटर था, जो कि हम लीनिएज में मेंशन कर चुके हैं। अच्छा, डोनाल्ड जॉनसन करके एक और साइंटिस्ट थे, उन्होंने एक फीमेल स्केलेटन और बाद में डिस्कवर किया ऑस्ट्रेलोपिथेकस का और उसे नाम दिया गया ल्यूसी। तो ये ल्यूसी और टुएंग बेबी, ये दोनों नाम जो हैं ये ऑस्ट्रेलोपिथेकस को डेजिग्नेट किए जाते हैं, इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आपको इन दोनों के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए सारे के सारे बच्चों को, ठीक है। अब आते हैं होमो हैबिलिस। होमो हैबिलिस बहुत इंपॉर्टेंट है इस वजह से क्योंकि होमो हैबिलिस जो है इसके लिए कुछ स्पेसिफिक टर्म्स हम काम में ले रहे हैं। ध्यान से देखिए, होमो हैबिलिस को स्किलफुल मैन भी कह रहे हैं, टूल मेकर भी कह रहे हैं, हैंडी मैन भी कह रहे हैं। और क्यों कह रहे हैं? ये हमारे पहले ऐसे एंसेस्टर थे। I I am repeating it again, Homo habilis was the first human ancestor who used different type of tools uh, made up of sharpened stones, यानी कि पत्थरों को नुकीला करके इन्होंने औजार बनाए और उन औजारों की हेल्प से ये शिकार भी करते थे, अपना प्रोटेक्शन भी करते थे, अटैक अगर किसी पे करना होता था तो अटैक भी करते थे। तो ये पहले हमारे एंसेस्टर थे जिन्होंने कि टूल्स डेवलप किए किसी भी पिक्यूलियर फंक्शन के लिए। तो इस वजह से इनको स्किलफुल मैन भी कहते हैं, टूल मेकर भी कहते हैं और हैंडीमैन भी कहते हैं। इनके फॉसिल प्लिस्टोसीन रॉक से ऑब्टेन किए गए हैं। ये लगभग two million years ago develop हुए। इनकी लेंथ जो है वो one point two to one point five metre के आसपास, डेढ़ मीटर तक की इनकी हाइट होती थी और सेवन हंड्रेड क्यूबिक सेंटीमीटर इनका क्रेनियल कैपेसिटी था। They made tools of the sharpened stones, पत्थरों को नुकीला करके इन्होंने औजार बनाए। क्लियर? बोलो बोलो बोलो, क्लैरिटी है सबको या नहीं? जल्दी से बोलो बेटा, सारे बच्चे रिस्पॉन्ड करेंगे जल्दी से, whether this is clear और not. Homo habilis के बाद आते हैं साहब होमो इरेक्टस पर। अब होमो इरेक्टस, होमो इरेक्टस हमारे पहले ऐसे एंसेस्टर हैं, ध्यान से सुनिए। होमो इरेक्टस हमारे पहले ऐसे एंसेस्टर हैं जो स्ट्रेट, सीधे खड़े हुए। उससे पहले का पोस्चर स्ट्रेट नहीं था या इरेक्ट नहीं था, सेमी इरेक्ट पोस्चर आप उसको बोल सकते हैं, आधे खड़े हो सकते थे आधे नहीं। तो होमो इरेक्टस जैसा कि नाम से ही समझ में आ रहा है, इरेक्ट पोस्चर, इरेक्ट पोस्चर, ये प्रीहिस्टोरिक मैन है। अच्छा, ये लगभग one point seven million years ago appear हुए। ये लगभग डेढ़ से वन पॉइंट एट मीटर लंबे थे। इनका जॉ प्रोग्नेथस था। प्रोग्नेथस समझ गए, बाहर की तरफ निकला हुआ, आगे की तरफ निकला हुआ प्रोग्नेथस। जैसे आप देखिए इसमें, ये देखिए जबड़ा, ये जॉ अगर आप देखेंगे तो थोड़ा बाहर की तरफ निकला हुआ है। और इनकी क्रेनियल कैपेसिटी थी eight hundred to thirteen hundred cubic centimetre.
अब इसमें दो सब स्पीसीज हैं जिन पर की सवाल पूछे जाते हैं और आपको इन दोनों सब स्पीसीज के बारे में जानकारी होनी ही चाहिए सारे के सारे बच्चों को। सबसे पहली सब स्पीसीज है बेटा होमो इरेक्टस इरेक्टस, और इस पर सवाल जो पूछा जाता है वो इस नाम से पूछा जाता है, इनको हम कहते हैं जावा एप मैन। जब इनके फॉसिल डिस्कवर किए गए शुरुआत में, तब इनको कहा गया था Pithecanthropus, they were termed as Pithecanthropus. बाद में इनको कहा गया जावा एप मैन। जावा एप मैन क्यों कहा गया? क्योंकि इंडोनेशिया में एक जगह है जावा, है ना, इंडोनेशिया में जावा, सुमात्रा, है ना, ये ये सारी की सारी जगहें हैं इंडोनेशिया की। तो जावा करके जो लोकेशन है वहां से इनके फॉसिल्स मिले, इस वजह से इनको जावा एप मैन बोल दिया गया। और इनका इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, इन पर जो रिपीटेटिव क्वेश्चन पूछा गया है जावा एप मैन पर, ये पहले ऐसे एंसेस्टर थे हमारे जिन्होंने फायर यूज किया for the purpose of cooking, for the purpose of offence as well as defence. आप दोनों चीजें इसमें यूज कर सकते हैं। So Java ape man was the first ancestor who used fire. Cranial capacity देखिए थोड़ा सा बढ़ गया है, eight hundred to one thousand. Omnivorous थे और इनमें कैनिबलिज्म भी मिलता था। कैनिबलिज्म समझ गए? कैनिबलिज्म का मतलब they consumed their own species, अपनी ही स्पीसीज को कंज्यूम करते थे। अच्छा, ये तो होमो इरेक्टस इरेक्टस हुआ। अब होमो इरेक्टस इरेक्टस में, यानी कि इस इरेक्ट मैन में एक और सब स्पीसीज है जिसे हम कहते हैं होमो इरेक्टस पैकिनीज, और इसे पैकिंग मैन भी कहते हैं। पैकिंग क्यों कहते हैं साहब? चाइना में बीजिंग का नाम तो आप सबने सुन ही रखा होगा। बीजिंग के ही पास में एक और जगह है that is packing. तो पैकिंग से इनके फॉसिल्स मिले, इस वजह से इनका नाम रख दिया गया रख दिया गया पैकिंग मैन। शुरुआत में इनको नाम दिया गया था सिनेंथ्रोपस। ये भी सवाल पूछा गया है, पिथेकैंथ्रोपस कौन था, सिनेंथ्रोपस कौन था, ये सवाल पूछे गए। इनकी क्रेनियल कैपेसिटी साढ़े आठ सौ से ग्यारह सौ यानी eight fifty to eleven hundred के बीच, यानी अलग अलग तरह के जो फॉसिल्स मिले, किसी में एट फिफ्टी था, किसी में नाइन हंड्रेड था, किसी में hundred and fifty thousand and fifty था एंड सो ऑन। तो एक जगह लिख लेते हैं, ये भी ओमनीवोरस थे और इनमें भी कैनिबलिज्म था। एक और सब स्पीसीज है होमो इरेक्टस की, that is Homo erectus heidelbergensis, जो कि हीडलबर्ग जर्मनी से जिनके फॉसिल मिले, लेकिन इनका कोई बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस नहीं है। ये इंपॉर्टेंट है आपका होमो इरेक्टस पैकिनीज, और इससे ठीक पहले जो हमने पढ़ा है होमो इरेक्टस इरेक्टस यानी कि जावा एपमैन, यानी जावा मैन और पैकिंग मैन, ये दोनों ही आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये हो गए आपके ape man to prehistoric man. अब बोलिए जरा, यहां तक का मामला क्लियर हुआ? एक बार सारे बच्चे रिस्पॉन्ड करेंगे। देखो, ड्रायोपिथेकस हो गया, रामापिथेकस हो गया, Australopithecus, Homo habilis and Homo erectus. अब तीन चीजें बचती हैं हमारे पास, Neanderthal, Cro-Magnon and modern man. जल्दी बोलो, और मैं निएंडरथल पर चलूं उससे पहले जरा इस लीनिएज को वापस से देख लें। लीनिएज का मतलब सीधा सा यह है, किसी बच्चे ने अभी कमेंट किया कि लीनिएज समझ नहीं है। अरे भाई, लीनिएज का मतलब यह है, ड्रायोपिथेकस सबसे पहले आए, ड्रायोपिथेकस से कौन बने? Ramapithecus. Ramapithecus gave rise to Australopithecus, Australopithecus से हैबिलिस बने, फिर इरेक्टस बने, फिर फॉसिलिस बने, फिर सेपियंस बने। ये सीक्वेंस है हमारा evolution का। जैसे आप फैमिली हायरार्की देखते हैं अपनी, आपके परदादा थे, फिर दादा थे, फिर फादर थे, फिर आप हैं, सीक्वेंस है ना, who gave rise to whom. इसी तरीके से ह्यूमन का एवोल्यूशनरी लीनिएज है, ड्रायोपिथेकस, फिर उसके बाद वो, फिर उसके बाद वो, फिर उसके बाद वो, that is. तो अब जरा यहां ध्यान से देखिए, इनमें मैन एंड मॉडर्न मैन में आपको ये दो तो लीनिएज में दिख रहे हैं, होमोसैपियन फॉसिलिस और होमोसैपियन सैपियन। ये आपका निएंडरथेलेंसिस जो है ये लीनिएज में नहीं है, सेपरेट लाइन है। They appeared as a separate line and ultimately disappeared. तो अभी हम बात करेंगे <coughs> निएंडरथल की। ध्यान से देखिए, होमोसैपियन निएंडरथेलेंसिस, जिनको हम निएंडरथल मैन भी कहते हैं, सबसे पहली चीज जो याद रखनी है, इनको निएंडरथल क्यों कहा जाता है। जर्मनी में एक जगह है जिसका नाम है निएंडर वैली, घाटी है एक निएंडर वैली, जैसे हमारे यहाँ कश्मीर घाटी है, वहां निएंडर वैली है। तो निएंडर वैली जर्मनी से इनके फॉसिल ऑब्टेन किए गए, इस वजह से इनको कह दिया जाता है निएंडरथल। एक चीज, इनमें भी जबड़ा प्रोग्नेथस है, ध्यान से देखिए जबड़ा आगे की तरफ निकला हुआ है, और क्रेनियल कैपेसिटी thirteen hundred to sixteen hundred. तो यहाँ एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बनता है जो कई बार पूछा गया है। इसका अगर आप एवरेज ले लेंगे तो लगभग फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टी क्यूबिक सेंटीमीटर आता है। तो ये सवाल पूछा जाता है कि हमारे कौन से ऐसे एंसेस्टर थे जिनका क्रेनियल कैपेसिटी मॉडर्न मैन के क्रेनियल कैपेसिटी के लगभग इक्वल था। The answer is Neanderthal man. अच्छा, एक लाख साल पहले इनका काउंट बहुत ज्यादा था, लेकिन लगभग तीस हजार साल पहले सारे के सारे निएंडरथल एक साथ एक्सटिंक्ट हो गए। ठीक है, they all disappeared from the face of earth out of a sudden. कोई ना कोई क्लाइमेटिक कंडीशन, कोई रीजन इसके लिए रहा होगा। ये लेजेंडरी केव ड्वेलर्स थे। और एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर लिखा हुआ है, देखिए, they were skilled hunters and true predators. Hunting की या शिकार करने की जो कैपेसिटी आपका इसमें निएंडरथल में डेवलप हुई, इवॉल्व हुई, वैसी कैपेसिटी हमारे किसी और एंसेस्टर में डेवलप नहीं हुई। ये इतने स्किल्ड हंटर्स थे, ग्रुप में शिकार करते थे और बहुत एफिशिएंट हंटर्स ये बन गए थे। तो इनको हम hunters as well as predators की कैटेगरी में रखते हैं। एक ऐसा स्किल जो इनके पहले और इनके बाद कभी भी और डेवलप नहीं हुआ, इस लेवल पर और कभी भी डेवलप नहीं हुआ। तो ये बातें भी आप लोगों को सबको याद रखनी है। तो अभी क्लैरिटी है बेटा सबको निएंडरथल मैन के बारे में? अगर आपसे सवाल पूछा जाता है कि हमारे कौन से एंसेस्टर का क्रेनियल कैपेसिटी हमारे क्रेनियल कैपेसिटी के लगभग इक्वल था, the answer is Neanderthal. आपसे पूछा जाए हमारा कौन सा एंसेस्टर हमारे डायरेक्ट ह्यूमन एवोल्यूशनरी लीनिएज में नहीं है, the answer is Neanderthal. आपसे अगर पूछा जाता है कि हंटर्स और प्रीडेटर, ट्रू हंटर और प्रीडेटर कौन था, the answer is Neanderthal. Clear? तो ये सारी की सारी चीजें आपको याद रखनी है। एक लाख साल पहले ये अपीयर हुए थे और इस वक्त सबसे ज्यादा भी थे अर्थ पर, and then suddenly they all got disappeared. चलिए अब आगे मूव करते हैं जो हमारे मोस्ट रीसेंट एंसेस्टर्स हैं। अब जो सबसे रीसेंट एंसेस्टर्स हैं वहां चलते हैं, that is Homo sapien fossilis. Homo sapien fossilis को क्रोमैग फॉसिलिस को क्रोमैग्नन मैन भी बोला जाता है। और क्रोमैग्नन क्यों बोलते हैं? क्योंकि फ्रांस में एक जगह है क्रोमैग्नन रॉक्स, जहां से इनके फॉसिल ऑब्टेन किए गए। अब जरा इस चेहरे को ध्यान से देखिए, ये आपको क्रोमैग्नन मैन दिखाई दे रहा है और ये आपको लगभग लगभग मॉडर्न मैन के जैसा ही फेस दिख रहा है। इनमें आप देखिए नीचे जबड़ा कैसा हो गया, ऑर्थोग्नेथस, नीचे की तरफ आ गया। इससे ठीक पहले आप जाएंगे तो जबड़ा प्रोग्नेथस है, बाहर की तरफ निकला हुआ। इसमें आप देखेंगे जबड़ा बिल्कुल नीचे की तरफ आ गया, that is orthognathous. तो ये मैं आपको यहां लिखे देता हूं, that is orthognathous, एक चीज। दूसरा, इनको हम चिन मैन भी कहते हैं क्योंकि डेवलप्ड चिन सबसे पहले इन्हीं में दिखाई दी। तीसरा, ये लगभग चौंतीस हजार साल पहले अपीयर हुए। ये लगभग एक पॉइंट आठ मीटर टॉल थे, यानी कि हमसे इनका एवरेज हाइट थोड़ा ज्यादा था और डेवलप्ड चिन थी, और सोलह सौ पचास क्यूबिक सेंटीमीटर इनका क्रेनियल कैपेसिटी था। जबकि हमारा क्रेनियल कैपेसिटी कितना है आप देखिए जरा, interestingly, this is very interesting point, हमारा जो क्रेनियल कैपेसिटी है that is fourteen fifty और क्रोमैग्नन का क्रेनियल कैपेसिटी है सिक्सटीन फिफ्टी। तो बहुत से साइंटिस्ट, बहुत से ऑथर्स जो हैं, बहुत से जो एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं, वो इस बात पर भरोसा करते हैं, बिलीव करते हैं कि क्रोमैग्नन जो थे they were far more evolved, far more developed, cultured as well as civilized than the modern man. तो ये भी एक थ्योरी इसके अंदर आती है। अच्छा, इन्होंने केव पेंटिंग्स डेवलप की, आर्ट और कल्चर इनके वक्त में डेवलप हुआ।
ठीक है, और ये लगभग दस हजार साल पहले डिसअपियर हो गए। ये क्रोमैग्नन मैन है and they ultimately gave rise to Homo sapien sapien, जो कि मॉडर्न मैन है। मॉडर्न मैन का मतलब अब जो ह्यूमन स्पीसीज है that is modern man, Homo sapien sapien, जिसके बारे में आप सब लोग जानते ही हैं। तो अभी आप मुझे बताएंगे सारे के सारे कि ये आपको सारा मामला अच्छे से क्लियर हो गया है या नहीं, एंड प्लीज रिस्पॉन्ड फास्ट। सारे बच्चे जल्दी से रिस्पॉन्ड करेंगे, सभी बच्चे जल्दी से रिस्पॉन्ड करेंगे। Human evolution आप लोगों को समझ में आ गया है अच्छे से या नहीं? कोई सवाल गलत तो नहीं करोगे ना भाई इसमें? बोलो। प्रियंका, आपका सवाल देख नहीं पाया बेटा मैं। अभी देखिए आपको करना क्या है, मैं आपको दो तीन चीजें आपको फिर से समझा देता हूं। सारे बच्चे इस बात को ध्यान से सुन लें कि मंडे ऑनवर्ड्स, मंडे ऑनवर्ड का मतलब क्या हो गया? मंडे को कितना तारीख है आज, कितना हो गया? सिक्सटीन, तो सेवनटीन, एटीन, यानी कि एटीन्थ ऑफ अक्टूबर से हम एक हंड्रेड डे का एक्शन प्लान लॉन्च कर रहे हैं। मैं कल भी मैंने बताया था, हंड्रेड डे प्लान हम लोग लॉन्च कर रहे हैं और हंड्रेड डे प्लान में हम पूरा सिलेबस करेंगे, एंटायर सिलेबस, और daily more than hundred M C Qs हम डिस्कस करेंगे वाया स्पेशल क्लास। इसी के साथ आपको हैंड रिटन नोट्स भी मिलेंगे, इसी के साथ हम पीवाईक्यूज भी करेंगे, आपको माइंड मैप्स भी मिलेंगे, आपको फ्लो चार्ट्स भी मिलेंगे और आपको शॉर्ट नोट्स भी मिलेंगे। ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। आपको बस करना इतना है कि मॉर्निंग एट ए एम ये टाइम अपने दिमाग में फीड कर लीजिए। अगर biology में आपको थ्री फोर्टी प्लस के स्कोर पर जाना है neet दो हज़ार बाईस में, इसको इंश्योर करने के लिए ये जो सुबह हमारा आठ बजे का सेशन है, इसको आप अपने दिमाग में प्रॉपरली फीड कर लीजिए। आठ बजे का टाइम आपको मिस करना ही नहीं है किसी भी तरीके से। आपको सारी क्लासेस अटेंड करनी है। आने वाले सौ दिन में मैं आपको आपका सारा सिलेबस करवा दूंगा। और जब हम डेली हंड्रेड क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं सौ दिन में, the count actually goes somewhere around ten thousand M C Qs.
N C E R T based दस हजार एमसीक्यूज, पीवाईक्यूज की बात करूंगा, पिछले आठ साल के पेपर पर अगर आप चले जाएंगे तो दस साल पर चले जाएंगे तो हज़ार के आसपास पीवाईक्यूज हो जाएंगे, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर्स हो जाएंगे, मॉक टेस्ट हो जाएंगे, तो करीब तेरह चौदह हज़ार thirteen fourteen thousand M C Qs with entire syllabus हम लोग कवर करने वाले हैं इस सुबह के सेशन में। ये सेशन आपको मिस नहीं करना है किसी भी तरीके से। देखिए, मैं ये बहुत दिनों से नोट कर रहा हूं कि आप लोग एक लेथार्जिक स्टेट में हैं, मतलब आप बिल्कुल आलस्य की स्टेट में हैं। आप एक एक सेंस ऑफ मोटिवेशन जो आप में होना चाहिए वो मुझे इस वक्त नजर नहीं आ रहा है। Probably most of you are waiting for the result to be announced. तो रिजल्ट अनाउंस होता है, हो जाएगा, उसके नतीजे आ जाएंगे, आपको अपना स्कोर तो पता ही है ना बेटा, तो उसमें कोई एडिशनल थ्रिल नहीं आ जाएगा। आप जिन जो भी बच्चे अभी क्लासेस अटेंड कर रहे हैं, they all know that where they are standing at as of now. तो जो भी बच्चे हैं वो सारे के सारे थोड़ा सा थोड़ा सा एनर्जेटिक मैनर में, थोड़ा सा एंथुसियास्टिक मैनर में अपना प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें। यही तीन चार महीने जिसमें कि बाकी सब लोग थोड़ा स्लो चल रहे होंगे या बिल्कुल नहीं चल रहे होंगे, यही वो टाइम है जहां आपको अपनी स्पीड मेंटेन करनी है और एडवांटेज गेन करना है। आप मैं इस बात को रोज आपसे डिस्कस करता हूं, रोज आपसे कहता हूं, कंटिन्यूटी मत तोड़िए किसी भी तरीके से, लगातार बने रहिए सेशंस में, लाइव सेशंस अटेंड कीजिए, स्पेशल क्लासेस अटेंड कीजिए, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, हैंड रिटन नोट्स मैं डेली बेसिस पर आपको दे रहा हूं। आज भी जैसे क्लास खत्म हुई है, अभी इमीडिएटली क्लास जैसे ही खत्म होगी आपके पास पांच मिनट में ये नोट्स पहुंच जाने वाले हैं। तो ये सारी बातें अपने दिमाग में रखिए आप, because हमारी तरफ से एफर्ट बहुत ज्यादा कर रहे हैं हम लोग, उसका फिफ्टी सिक्सटी परसेंट भी आपने रेसिप्रोकेट कर दिया, that will be more than enough. लेकिन एफर्ट आप सब लोगों की तरफ से होना चाहिए। ऐसा नहीं कि बिल्कुल हम आ, मतलब आलस्य में बैठे हैं, कुछ कर नहीं रहे हैं और हमें कुछ भी पता नहीं है किसी भी चीज़ के बारे में। तो ये ये जो चीज़ें हैं इससे काम बन नहीं पाएगा हमारा। आपको थोड़ा सा सिंसियरिटी शो करनी पड़ेगी सेशंस को लेकर के, कंटिन्यूटी मेंटेन करनी पड़ेगी। और अब जितना आप लोगों को अपना टाइम बिताना था, neet का एग्जाम हो चुका है पिछले महीने और उसके बाद अब एक महीना ऊपर गुजर चुका है, तो इतना बफर पीरियड जो होता है that is more than enough. अभी और ज़्यादा टाइम आप वेस्ट करने की पोजीशन में नहीं है। और उसका एक रीज़न ये भी है कि अगले साल का neet जो है उसके लिए हमारे पास वक्त ज़्यादा नहीं है। दो हज़ार बाईस का neet एग्जैक्टली कब होगा, कब एक्सपेक्ट कर रहे हैं हम? मान लीजिए अगर मई के फर्स्ट संडे को हो गया तो हमारे पास तो केवल छः सात महीना बच रहा है। थोड़ा और हम इसको एक्सटेंड कर दें कि चलिए मई को नहीं जून के फर्स्ट संडे को होगा, तो भी क्या हो रहा है, आठ महीना बच रहा है। हर साल आपको जो एक साल मिलता है उसकी जगह दो तीन महीने कम ही मिल रहे हैं ना। तो आपको बेटर टू स्टार्ट अर्ली, जल्दी स्टार्ट कीजिए, एंथुसियास्टिक मैनर में स्टार्ट कीजिए, एनर्जेटिक मैनर में स्टार्ट कीजिए, जिससे हम किसी एक नतीजे पर पहुंच सकें, है ना। तो सारे के सारे बच्चे बने रहिए सेशंस में, रोज आठ बजे का सेशन अपने दिमाग में फिक्स कर लीजिए।
और हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए आज रात को नौ बजे एक लॉन्चिंग सेशन लूंगा, छोटा सा पंद्रह मिनट का। कल से अनअकैडमी neet विजय की क्लासेस भी हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं हिंदी मीडियम की, तो आप सब लोगों को उसमें भी, जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं वो उसमें भी आना स्टार्ट कर दें। ह्यूमन फिजियोलॉजी का सेगमेंट उसमें स्टार्ट करेंगे। और फाइनली कोई भी सब्सक्रिप्शन आपको अगर अनअकैडमी प्लस पर लेना हो, don't forget to use this code B Dev, इसका इस्तेमाल ज़रूर करें, आपको स्कॉलरशिप भी मिलेगा and you will enter in my personal mentorship group. तो अभी के लिए इतना ही, आज के लिए इतना ही। Good bye and good day to all of you. कल मुलाकात होती है शार्प एट एट, उससे पहले आज रात को नौ बजे के एक स्ट्रेटेजिक सेशन में मिलते हैं। चलिए टाटा बाय बाय। नोट्स अभी भेज रहा हूं आपको in a matter of five minutes. Okay, सारी बातें अच्छे से समझ में आई हो तो सारे बच्चे सेशन को लाइक कर दें और सारे बच्चे इस सेशन को शेयर भी कर दें। आठ बजे का टाइम अपने दिमाग में फिक्स कर लें। चलिए अभी क्लोज करते हैं, बाय।